हेलो फ्रेंड्स, मैं नितिन और स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल इन्फोटेक ऑफिशियल में। अगर आपको अपने ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे का नया aadhar card बनाना है तो UIDAI की तरफ से हाल ही में एक नया फॉर्म जारी किया गया है, जिससे आप अपने ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे का नया aadhar card भी बनवा सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको aadhar card में किसी तरीके का अपडेट करवाना है तो भी आप करवा सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे का एक नया aadhar card बनवाना है तो UIDAI के द्वारा जारी किए गए नए फॉर्म का यूज़ करके किस तरीके से आप ये काम कर सकते हैं, किन किन डॉक्यूमेंट की आपको ज़रूरत पड़ेगी और किन किन चीज़ों का यहाँ पे आपको ध्यान रखना होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे दबाकर ज़रूर सेट कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे का नया aadhar card बनाने के लिए आपको UIDAI की तरफ से जारी किए गए इस नए वाले फॉर्म की ज़रूरत पड़ेगी, जिसमें आप यहाँ पे ऊपर लिखा देख पाएंगे Aadhaar enrolment update form child zero to five years. यानी कि अगर आपको ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे का नया aadhar card बनवाना हो या फिर उसमें कोई भी अपडेट करवाना हो तो अब आपको इस नए वाले फॉर्म का यूज़ करना है। अगर आप पुराने वाले फॉर्म का यूज़ करेंगे तो आपका फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा और न ही आपके बच्चे का aadhar card बन पाएगा। तो इसलिए आपको इस नए वाले फॉर्म का यूज़ करना है अपने ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे का नया aadhar card बनाने के लिए। ये फॉर्म आपको कहाँ से मिलेगा उसके लिए आपको इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक वॉच करते रहना है। इस फॉर्म को फिल करने से पहले आपको जान लेना जरूरी है कि यहाँ पे आपको किन किन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ने वाली है ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे का नया aadhar card बनाने के लिए। तो सबसे पहले तो आपको बच्चे के बर्थ सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी। ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे का नया aadhar card बनाने के लिए आपके बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट बना होना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बिना यहाँ पे आप aadhar card में एनरोलमेंट नहीं करा सकते, नया aadhar card नहीं बना सकते। साथ ही साथ जो बच्चे के पेरेंट्स हैं यानी माता या पिता में से एक का aadhar card यहाँ पे आपको देना होगा, उसकी कॉपी यहाँ पे आपको अटैच करनी होगी। अब बात कर लेते हैं कि इस फॉर्म को आपको फिल किस तरीके से करना है। फॉर्म को फिल करने से पहले आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है कि एक तो इस फॉर्म को आप कैपिटल लेटर में ही फिल करेंगे और साथ ही साथ आपको ब्लू पेन का यूज़ करना है इस फॉर्म को फिल करने के लिए। इसका आपको एक प्रिंट आउट निकाल लेना है। प्रिंट आउट निकालने के बाद आपको इस फॉर्म को फिल करना है। सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है कि आप जीरो से पाँच साल के बच्चे का नया aadhar card बनवाना चाहते हैं या फिर उसमें कोई अपडेट करवाना चाहते हैं। तो हम इस वीडियो में ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे के नए aadhar card को किस तरीके से बनाया जाता है इस संबंध में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको न्यू एनरोलमेंट का ऑप्शन मिलेगा, इसके आगे एक बॉक्स दिया गया है, इस पर आपको टिक लगा देना है। उसके बाद में आपको सेकंड नंबर पे आना है, जिसमें आपको रेजिडेंट इंडियन, अगर आप इंडियन हैं तो यहाँ पे रेजिडेंट इंडियन के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, यानी कि यहाँ पे आपको टिक लगा देना है। अदरवाइज अगर एनआरआई हैं तो यहाँ पे एनआरआई के ऑप्शन के आगे आपको टिक लगाना है। कॉलम नंबर थर्ड जो आपको दिया गया है ये आपको तभी फिल करना है जब आप अपने ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे के aadhar card में कोई भी अपडेट करवा रहे हैं, जैसे कि उनका मोबाइल नंबर अपडेट करवा रहे हैं, date of birth, address, name, gender, email ID या फिर लैंग्वेज। अगर यहाँ पे आप ऊपर अपडेट के ऑप्शन के आगे टिक लगाते हैं तभी आपको कॉलम नंबर थ्री फिल करना होगा। अगर आप न्यू एनरोलमेंट के आगे टिक लगा रहे हैं तो यहाँ पे आपको कॉलम नंबर थ्री फिल नहीं करना है, इसको आपको खाली छोड़ देना है।
उसके बाद में यहाँ पे फोर्थ नंबर पे आपको अपने बच्चे का पूरा नाम लिखना है, जैसा कि उनके डॉक्यूमेंट में दिया गया है। नेम में कोई भी मिस्टेक मत कीजिएगा। उसके बाद में यहाँ पे फिफ्थ नंबर पे आपको बर्थ रजिस्ट्रेशन नंबर देना है। आपके बच्चे का जो भी बर्थ सर्टिफिकेट होगा उसके ऊपर एक बर्थ रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, वो नंबर यहाँ पे आपको लिखना है। उसके बाद स्पेस देके आपको अपने बच्चे का पूरा नाम देना है, जैसा कि उनके बर्थ सर्टिफिकेट में लिखा हुआ है। तो यहाँ पे बर्थ रजिस्ट्रेशन नंबर लिखेंगे, स्पेस देंगे और अपने बच्चे का पूरा नाम यहाँ पे आप लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको बच्चे का जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। सेवन्थ नंबर पे बच्चे की जो पूरी डेट ऑफ बर्थ दी गई है उसके बर्थ सर्टिफिकेट में, वो बर्थ सर्टिफिकेट के अनुसार ही यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ देनी होगी। डेट, मंथ और ईयर यहाँ पे आपको लिख देनी है। उसके बाद यहाँ पे एट नंबर कॉलम में आपको बच्चे के पेरेंट्स की डिटेल देनी होगी। बच्चे के माता और पिता दोनों का आधार नंबर देना मैंडेटरी है, ये आपको देना ही होगा। साथ ही Aadhaar authentication by one of the parents is required. Aadhaar number आपको दोनों का देना होगा, माता और पिता का, लेकिन जो आधार ऑथेंटिकेशन किया जाएगा वो बच्चे के माता या पिता दोनों में से सिर्फ एक का किया जाएगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे सबसे पहले आपको बच्चे की जो मदर हैं उनका पूरा नाम यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद में उनका आधार नंबर आएगा। इसी तरीके से बच्चे के फादर का नेम यहाँ पे आएगा और उनका आधार नंबर यहाँ पे आएगा। इसके नीचे आपको एक कॉलम और दिया गया है। अगर आप यहाँ पे बच्चे की माता या पिता दोनों में से किसी एक की डिटेल नहीं देते हैं तो उसका कारण यहाँ पे आपको लिख के बताना होगा कि क्यों बच्चे की मदर या फिर फादर की डिटेल आप नहीं दे रहे हैं। अगर आप यहाँ पे दोनों की डिटेल दे देते हैं तो यहाँ पे इस कॉलम में आपको कुछ भी फिल करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद में यहाँ पे आप नीचे आएंगे, जिसमें आपसे पूछा जा रहा है in case both parents are not available. अगर दोनों ही पेरेंट्स अवेलेबल नहीं है, यानी कि माता और पिता अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ पे आपको उनका रीज़न देना होगा क्यों अवेलेबल नहीं है, और साथ ही साथ जो बच्चे के गार्जियन का नेम है, बच्चे के गार्जियन का नेम आएगा और उनका आधार नंबर यहाँ पे आपको देना होगा। उसके बाद में यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आप बर्थ सर्टिफिकेट दे रहे हैं तो यहाँ पे आपको बर्थ सर्टिफिकेट का ऑप्शन मिल जाता है। इसके आगे जो चेक बॉक्स दिया गया है इस पे आपको टिक लगा देना है। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि कुछ बर्थ सर्टिफिकेट ऐसे होते हैं जिसमें बच्चे का नेम प्रिंट नहीं होता है। बच्चे के नेम की जगह उस बर्थ सर्टिफिकेट पे बेबी ऑफ बच्चे के माता या पिता का नेम लिखा होता है। तो अगर इस तरीके का बर्थ सर्टिफिकेट आपके बच्चे का बना हुआ है जिसमें बेबी ऑफ करके बच्चे के माता या पिता का नेम लिखा है तो वो वैलिड नहीं माना जाएगा। यहाँ पे आपको साफ साफ बताया गया है birth certificate with the name as baby of dash is not allowed. तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपके बच्चे का जो भी बर्थ सर्टिफिकेट हो उस पर आपके बच्चे का पूरा नेम प्रिंट होना चाहिए, तभी वो वैलिड माना जाएगा। यहाँ पे जो बॉक्स दिया गया है इस पर आपको टिक लगाना है। यहाँ पे राइट साइड में जो पासपोर्ट का ऑप्शन दिया गया है ये सिर्फ एनआरआई के लिए है, इसको आपको फिल करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद में यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट बेस्ड एनरोलमेंट का ऑप्शन मिल जाता है। यूआईडीएआई स्टैंडर्ड सर्टिफिकेट के जरिए अगर आप बच्चे का एनरोलमेंट करवा रहे हैं तो यहाँ पे जो बॉक्स दिया गया है इस पर आपको टिक लगाना है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो बच्चे चाइल्ड केयर में रहते हैं या फिर जिनके माता या पिता नहीं है, किसी अनाथालय में रहते हैं, ये सिर्फ उन्हीं बच्चों के लिए है, तो इसको आपको फिल करने की जरूरत नहीं है, इसको आपको ऐसे ही खाली छोड़ देना है। कॉलम नंबर नाइन में यहाँ पे आपको एड्रेस की पूरी डिटेल देनी होगी, जिसमें सबसे पहले आपको केयर ऑफ का ऑप्शन मिल जाता है। केयर ऑफ में बच्चे के पिता का नाम यहाँ पे आपको दे देना है, देना चाहे तो दे सकते हैं या फिर केयर ऑफ को आप खाली भी छोड़ सकते हैं, ये ऑप्शनल है।
आगे आपको हाउस नंबर, बिल्डिंग नंबर या फिर अपार्टमेंट नंबर लिखना होगा। उसके बाद में स्ट्रीट, रोड या फिर लेन नंबर देना है। कोई लैंडमार्क है तो लैंडमार्क की डिटेल देंगे, वार्ड नंबर देंगे, एरिया, लोकेलिटी और सेक्टर का नेम देंगे। यहाँ पे विलेज, टाउन और सिटी का नेम आपको लिखना है। उसके बाद यहाँ पे जो भी आपका पोस्ट ऑफिस हो वो देना मैंडेटरी है। अपने पोस्ट ऑफिस का नेम आपको लिख देना है। डिस्ट्रिक्ट लिखेंगे, सब डिस्ट्रिक्ट लिखेंगे, स्टेट लिखेंगे। अगर आपके पास में ईमेल आईडी अवेलेबल है तो यहाँ पे आप दे सकते हैं या फिर इसे आप खाली भी छोड़ सकते हैं। यहाँ पे आपको एक मोबाइल नंबर देना है जो कि मैंडेटरी है। उसके बाद में आपके एरिया का जो भी पिन कोड होगा वो यहाँ पे आपको ज़रूर फिल करना है, ये भी मैंडेटरी है। कॉलम नंबर टेन आपको तभी फिल करना है जब आप अपने बच्चे के aadhar card में कोई भी अपडेट करवा रहे हैं। अगर आप एक नया aadhar card बनवा रहे हैं तो फिर आपको कॉलम नंबर टेन फिल करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अपडेट करवा रहे हैं तो यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट दिए गए हैं तो आप किस चीज़ के लिए कौन सा डॉक्यूमेंट दे रहे हैं वो चीज़ यहाँ पे आपको मेंशन करनी होगी। जैसे कि प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए कौन सा डॉक्यूमेंट दे रहे हैं, प्रूफ ऑफ एड्रेस के लिए कौन सा डॉक्यूमेंट दे रहे हैं, डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए कौन सा डॉक्यूमेंट दे रहे हैं और साथ ही साथ प्रूफ ऑफ रिलेशन के लिए आप कौन सा डॉक्यूमेंट दे रहे हैं। उसके बाद में यहाँ पे बच्चे के पेरेंट्स के सिग्नेचर आएंगे। पेरेंट्स अवेलेबल नहीं है तो बच्चे के गार्जियन के यहाँ पे सिग्नेचर आएंगे। जब इस फॉर्म को आप कंप्लीटली फिल कर लेंगे तो उसके बाद में आपको बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट इस फॉर्म के साथ में अटैच करना है। साथ ही साथ बच्चे के माता या पिता दोनों में से किसी एक का aadhar card, उसकी कॉपी इस फॉर्म के साथ में आपको अटैच करनी है और आपको आधार सेंटर में जाना है। जो भी आपके नियर बाय आधार सेंटर हो वहाँ पे आपको विजिट करना होगा। अगर आपको नहीं पता है कि आपके घर के नियर बाय कौन सा आधार सेंटर अवेलेबल है जहाँ पे आप जा सकते हैं तो आपको UIDAI के पोर्टल पे विजिट करना है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे आने के बाद में गेट आधार के सेक्शन में आपको फर्स्ट नंबर पे लोकेट एंड एनरोलमेंट सेंटर इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे तीन तरीके से आप अपने आधार सेंटर को सर्च कर सकते हैं, स्टेट, पिन कोड या फिर सर्च बॉक्स। तो सबसे बेस्ट तरीका है यहाँ पे पिन कोड, आपके एरिया का पिन कोड आपके aadhar card पे लिखा हुआ आपको मिल जाएगा, तो इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपने एरिया का पिन कोड एंटर करना है, दिए गए कैप्चा को फिल करेंगे और यहाँ पे लोकेट ए सेंटर इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपके सामने एनरोलमेंट सेंटर की लिस्ट आ जाती है। आपके घर के नियर बाय जो भी एनरोलमेंट सेंटर अवेलेबल हो वहाँ पे आपको विजिट करना है। वहाँ पे आपको अपने बच्चे को साथ में लेकर जाना है क्योंकि वहाँ पे उनके फोटोग्राफ भी लिए जाएंगे और साथ ही साथ आप बच्चे के जो पेरेंट्स हैं, माता या पिता दोनों में से एक के फिंगरप्रिंट भी वहाँ पे लिए जाएंगे। तो आपको फॉर्म अपने साथ में रखना है, साथ ही साथ बच्चे का जो बर्थ सर्टिफिकेट है वो भी आपको अपने साथ में रखना है और बच्चे के जो पेरेंट्स हैं, माता या पिता, दोनों में से एक का aadhar card भी आपको अपने साथ में रखना है। वहाँ पे ऑपरेटर के द्वारा आपकी सभी डिटेल सही से फिल की जाएगी और उसके बाद में आपको कुछ दिन का वेट करना होगा। कुछ दिन के बाद में आपके ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे का नया aadhar card बना दिया जाएगा, जिसे आप ऑनलाइन भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आपके घर के जो एड्रेस है वहाँ पे भी वो aadhar card डिलीवर कर दिया जाता है। अब बात कर लेते हैं ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे का नया aadhar card बनाने के लिए ये जो फॉर्म आप फिल कर रहे हैं इसे आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको U I D I dot G O V dot in इस वाले ऑफिशियल पोर्टल पे विजिट करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके आप इस पोर्टल पर डायरेक्टली आ जाएंगे। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब भी आप मोबाइल पे इस पोर्टल को ओपन करें तो आपको डेस्कटॉप साइट पे इनेबल नहीं करना है, आपको नॉर्मली इस वेबसाइट को ओपन करना है और यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे आपको माई आधार के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको लास्ट में डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक लिस्ट आएगी जिसमें आपको ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे का नया aadhar card बनाने के लिए एक फॉर्म मिल जाएगा। उस फॉर्म को आप बड़ी आसानी से वहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आप भी अपने ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे का एक नया aadhar card बनवाना चाहते हैं तो इस नए वाले फॉर्म का यूज़ करके बड़ी आसानी से नया एनरोलमेंट करवा सकते हैं। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो, ये जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो इस वीडियो के नीचे comment बॉक्स में जाके ज़रूर लिखें। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।